Hi friends, I am Rahul from Webrpoint. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप WordPress वेबसाइट के अंदर एक फ्लिप बॉक्स कैसे यूज करोगे। फ्लिप बॉक्स का मतलब है कि जब आप किसी वेबसाइट पे जाते हो, वहां पे आप किसी इमेज पे क्लिक करते हो तो वो क्या होता है, इमेज फ्लिप कर जाती है। उसके बैक साइड में आपको कुछ टेक्स्ट दिखता है, बटन दिखता है, लिंक लगा हुआ होता है, या फिर बैक में भी एक इमेज लगी होती है। तो इस तरह का जो बॉक्स लगाने का तरीका है वो काफी आसान है वेबसाइट के ऊपर, अगर आपने WordPress के अंदर वेबसाइट क्रिएट की है तो। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
तो ये एक मेरी WordPress की वेबसाइट है और यहाँ पे मैं आपको फ्लिप बॉक्स यूज़ करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ कि फ्लिप बॉक्स एक्चुअली में क्या होता है। तो जैसे देखो, ये एक यहाँ पे आपको एक वेबसाइट दिख रही है, फ्लिप बॉक्स इमेज ओवरले। तो इसे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं। जैसे ये एक लेआउट यहाँ पे बना हुआ है, ये आपको दिख रहा है इमेज है, इस पे आइकन है। अब देखो जैसे मैं इस पे ये कर्सर ले जा रहा हूँ तो ये क्या हो रहा है, मूव हो रहा है, ये फ्लिप हो रही है। फ्लिप में आपको यहाँ पे टेक्स्ट दिख रहा है, बटन दिख रहा है, इस पे लिंक है। तो ये क्या है, फ्लिप बॉक्स है। और इस तरह का डिज़ाइन आप भी अपने WordPress के वेबसाइट में काफ़ी इजीली लगा सकते हो, यूज़ कर सकते हो। जैसे देखो ये भी एक लेआउट है, जैसे मैंने इस इमेज पे क्लिक किया तो ये फ्लिप हो गई, ये फ्लिप हो गई। तो इस तरह का बॉक्स लगाना WordPress में काफ़ी आसान है। तो चलते हैं अपने WordPress वेबसाइट पे और सेम इस तरह के बॉक्सेस लगा के देखते हैं वहाँ पे। तो अब आ जाते हैं अपने वेबसाइट पे और सबसे पहले जो भी आपने WordPress का सेटअप तैयार किया हुआ है होस्टिंग पे या लोकल पे, तो आपको क्या कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ, तो आपको यहाँ पे ये ब्लैक कलर का ऊपर टॉप बार दिख रहा होगा because मैं ऑलरेडी लॉगिन हूँ। लॉगिन करने के लिए आप क्या करते हो, W P hyphen admin use करते हो, जो आपका ये डिफ़ॉल्ट यू आर एल होता है, और फिर आप वहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेते हो। तो मैं लॉगिन हूँ, तो मैं अब अपने डैशबोर्ड में आ जाता हूँ। डैशबोर्ड में आने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना होता है, सबसे पहले यहाँ पे करना है आपको, एक बार इसे डैशबोर्ड में आ जाने देते हैं। अब मैं अपने डैशबोर्ड में आ गया हूँ। लेफ्ट साइड में आपको ये प्लगइन का सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे प्लगइन में आपको ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड न्यू पे क्लिक कर देते हो तो आपको एक नया प्लगइन ऐड करने का फीचर मिल जाता है आपकी WordPress वेबसाइट में। प्लगइन क्या करता है, आपकी वेबसाइट के अंदर एक एक्स्ट्रा फीचर देता है जो आप यूज़ कर सकते हो। तो आप सर्च प्लगइन में जाना और यहाँ पे आपको क्या करना है, फ्लिप बॉक्स के नाम से प्लगइन सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पे फ्लिप बॉक्स plugin सर्च करूँगा तो अब मैं यहाँ पे फ्लिप बॉक्स एंड प्लगइन, तो अब जैसे मैं फ्लिप बॉक्स प्लगइन मैंने सर्च किया तो यहाँ पे क्या होगा, फ्लिप बॉक्स का प्लगइन आ जाएगा सर्च होके। ये देखो ये आ गया flip box image overlay plugin. तो इस प्लगइन को मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। आपको क्या करना है, इंस्टॉल now button पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो ये प्लगइन यहाँ पे आपके WordPress के डैशबोर्ड में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाती है। आपको वेट करना है जब तक ये वेटिंग का कर्सर चल रहा होता है। जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा यहाँ पे तो एक एक्टिवेट का बटन आ जाता है। जैसे ही एक्टिवेट का बटन आएगा आपको क्या करना होगा, सिंपली उस एक्टिवेट के बटन पे एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है और ये प्लगइन आपके WordPress के डैशबोर्ड में इंस्टॉल होकर एक्टिवेट हो जाएगी। ये देखो एक्टिवेट का बटन आ गया, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो मेरे इस लेफ्ट साइड के अंदर एक फ्लिप बॉक्स के नाम से एक मेन्यू क्रिएट हो जाएगी। उसकी हेल्प से मैं यहाँ पे फ्लिप बॉक्स क्रिएट कर लूंगा। ये देखो आ गया यहाँ पे फ्लिप बॉक्स बन के। इसे कैसे यूज करना है यहाँ पे इसका अपना भी ट्यूटोरियल है, आप ये भी चेक कर सकते हो और मैं भी आपको यहाँ पे बता देता हूँ इसे कैसे यूज करना है। तो अब आप देखो लेफ्ट साइड में देखोगे यहाँ पे ये फ्लिप बॉक्स दिख रहा है आपको। अब आपको क्या करना है, फ्लिप बॉक्स है, क्रिएट न्यू है, इंपोर्ट टेम्पलेट है। तो सबसे पहले आपको किस पे क्लिक करना है, क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देना है। क्रिएट न्यू पे आप क्लिक करोगे मतलब आप एक नया यहाँ पे फ्लिप बॉक्स बनाने वाले हो। देखो जो मैंने आपको दिखाया था ये वाला आ गया स्टाइल। तो यहाँ से आप कोई भी स्टाइल क्रिएट कर सकते हो। जैसे देखो ये स्टाइल है, आपको ये क्रिएट करना है तो आप यहाँ पे क्रिएट स्टाइल पे क्लिक करोगे। इसी तरह नीचे आ जाओ आप, तो जो भी आपको लेआउट हो इस लेआउट से आपको कोई भी फ्लिप बॉक्स ये बनाना है तो आप ये बना सकते हो। ये फ्लिप बॉक्स कोई भी स्टाइल ले सकते हो। अगर मान लो कि मैं ये स्टाइल फाइव ले लेता हूँ कि जैसे मैंने किसी इमेज पे कर्सर ले गया मैं तो इस तरह का ये एनिमेशन बन के आ जाए, या फिर कुछ ऐसा एनिमेशन आ जाए, ये वाला ले लेते हैं, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो क्या करना है आपको, क्रिएट स्टाइल पे क्लिक कर देना है। डीएक्टिवेट है और क्रिएट स्टाइल है, तो मैंने क्रिएट स्टाइल पे क्लिक कर दिया। अब आपसे पूछता है first second and third. First second and third का क्या मतलब है, ये वाला जो लेआउट है स्टाइल फाइव जो मैं क्रिएट करने वाला हूँ इस वाली इमेज में, तो ये जो फर्स्ट है इसका मतलब ये है, अगर आप फर्स्ट को सिलेक्ट करके क्रिएट करोगे तो फर्स्ट स्टाइल वाली इमेज क्रिएट होगी, सेकेंड पे क्लिक करोगे तो सेकेंड क्रिएट होगी, थर्ड पे क्लिक करोगे तो थर्ड क्रिएट होगी। स्टाइल से मतलब होगा कि जो एनिमेशन होता है फ्लिप का वो वाला पोर्शन आएगा यहाँ पे, बाकी तो ये सेम दिख रही है। इस तरह से ऊपर जो लेआउट है आप उसमें भी इसी तरीके से चेंज करोगे। सपोज मुझे ये थर्ड वाला स्टाइल लेना है तो मैं यहाँ पे थर्ड पे क्लिक करूंगा एंड सेव पे क्लिक कर दूंगा। तो अब क्या होगा, मेरे पास ये थर्ड वाला जो ऑप्शन है वो एक फ्लिप बॉक्स क्रिएट होके आएगा। ये देखो बन गया, सारा सेटिंग यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ गया। जो एनिमेशन का टाइप है, जैसे देखो फ्लिप का टाइप है, ये आपको टॉप टू बॉटम करना है, लेफ्ट टू राइट करना है, ये आप अपने अकॉर्डिंग रहने देना। तो आपको जो भी स्टाइल अच्छा लगे, इसमें बाय डिफॉल्ट जो सिलेक्टेड है मैं वो रहने देता हूँ। इस तरह तरह से आप फ्लिप का इफेक्ट भी चेंज कर सकते हो, जो एनिमेशन का टाइम है। इसके साथ ही आप इसकी हाइट और विड्थ को चेंज कर सकते हो, बॉर्डर का स्टाइल चेंज कर सकते हो, मार्जिन चेंज कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको मिलती है। इसके साथ ही अब नीचे आते हैं, ये देखो ये आपको दिख रहा है यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन होगा। तो आपको क्या करना है, आप इसमें इमेज और टेक्स्ट कैसे यूज करोगे, ये एडिट का ऑप्शन दिखता है आपको, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप एडिट पे क्लिक करोगे यहाँ पे, तो आप क्या कर सकोगे, इसमें एक नया इमेज लगाओगे। देखो फ्रंट इमेज, फ्रंट इमेज का मतलब है जो स्टार्टिंग में आपको फ्रंट में एक इमेज दिख रही थी वो वाली इमेज है। आप अपलोड इमेज पे क्लिक करोगे, अगर आपको अपने सिस्टम से कोई इमेज लेना है तो आप वहां से अपलोड करो। मेरे मीडिया में ऑलरेडी अवेलेबल है कुछ इमेज, जैसे मुझे मेरे पास ये एक इमेज है, मैं इस इमेज को यूज़ करने वाला हूँ। तो मैंने ये इमेज ले लिया। इसके साथ ही ये फ्लिप का एनिमेशन है, टाइटल है, ये टाइटल आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। अगर मैं इसे अभी एज it is रहने दूँ आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो लिंक भी लगा हुआ है। तो अभी मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं इसे सीधा सबमिट कर देता हूँ ताकि आपको एक अंडरस्टैंडिंग हो जाए। फिर दोबारा से इसे एडिट करेंगे तो मैं इसमें सारी डिटेल फिर से चेंज कर दूंगा। अब आपको क्या कह रहा है कि आपको इसका एक नाम ले लेना है, जो भी किसी आप एक नाम से इसे यूज़ कर लो ताकि आपको इन फ्यूचर जब भी इसमें कोई नया एक और फ्लिप बॉक्स बनाना हो तो आप बना सको, ठीक है। तो मैं इसे दे देता हूँ टेस्ट फ्लिप, मैंने एक नाम ले लिया और सेव कर दिया इसका, ठीक है। तो आप भी कुछ इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो, नेम आप कोई भी ले सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है ये। तो जैसे ही आप ये ले लेते हो और सेव करके अब मैंने सबमिट पे क्लिक कर दिया तो मेरा एक ये क्या हो गया, फ्लिप बॉक्स क्रिएट हो गई। और इसकी क्या होती है, एक शॉर्ट कोड जनरेट होता है, एक आईडी क्रिएट हो जाती है यहाँ पे। ये देखो ये आईडी है शॉर्ट कोड का, तो आपको ये कॉपी कर लेना है सिंपल। कॉपी करने के बाद आप किसी भी पेज पे इसे यूज कर सकते हो। सपोज मैं एक नया पेज ही ऐड कर देता हूँ। पेज ऐड भी करने के लिए आपको क्या करना है, लेफ्ट में जाना है, पेज पे ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है, आपका नया पेज क्रिएट हो जाता है और आपको सिंपल पब्लिश करना होता है। तो मैं एक नए पेज पे ही इसे लगा के दिखा देता हूँ अभी आपको। तो यहाँ से मैं एक फ्लिप पेज ही बना लेता हूँ, जैसे इस पेज का मैंने नाम रख दिया फ्लिप पेज, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है अगर आप गुटनबर्ग यूज कर रहे हो तो। तो यहाँ पे अब आपको क्या लिखना है, शॉर्ट कोड। तो शॉर्ट कोड लिखने के बाद ये शॉर्ट कोड का ब्लॉक आ जाता है। यहाँ पे जो मैंने शॉर्ट कोड कॉपी किया था उसे मैं पेस्ट कर दूंगा और क्या करना है आपको सिंपली पब्लिश कर देना है। अब जब आप इसे पब्लिश कर दोगे तो आपके पेज पे ये फ्लिप बॉक्स आ जाएगा और पेज भी आपका क्रिएट हो गया। वापस से चलते हैं इस पेज पे और देखते हैं कि जो फ्लिप बॉक्स क्रिएट किया था हमने वो क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देखो ये इमेज लगाई थी, तो ये देखो अब मैं इसके ऊपर कर्सर ले जा रहा हूँ तो ये कितना इजी वे में क्रिएट हो गया। जैसे ये टेक्स्ट था, अगर आपको ये टेक्स्ट वगैरह चेंज करना है तो आप चेंज करो। ये स्टाइल देखो कितना अच्छा लग रहा है वेबसाइट के ऊपर, आप अगर कुछ इस तरह का इफेक्ट डालते हो तो। तो ये फ्लिप बॉक्स लगाना इतना ईजी है आपको wordpress की वेबसाइट में। अब मान लो कि यहाँ पे आपको दो तीन फ्लिप बॉक्सेस लगाने हैं तो आप कैसे लगाओगे, इसे सेम सेम रो में कैसे रखोगे, ये भी मैं अभी आपको वन बाय वन बता देता हूँ। तो वापस से आ जाते हैं क्रिएट न्यू में। पहले तो इसका कुछ टेक्स्ट चेंज कर लेते हैं, जैसे यहाँ पे है, ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपको टेक्स्ट वगैरह कैसे चेंज करना है। फिर बाकी को मैं कॉपी कर लूंगा एज it is. तो वापस आ जाते हैं यहाँ पे। अब जैसे बैक इन का टाइटल है तो टाइटल में फ्लिप एनिमेशन लिखा हुआ था, मैं लिख देता हूँ टेस्ट टाइटल। आपको ये चीज़ें अभी मैं बस एक डेमो की तरह यूज़ करके आपको बताने वाला हूँ। बैक एंड इन्फो है, इसी तरीके से आप यहाँ पे डिलीट करोगे इसे और इसमें कुछ भी लिख दोगे टेस्ट टेस्ट, तो मैं वही रहने देता हूँ।
आ, मैं बस आपको दिखा रहा हूँ कि आप इस तरीके से ये चेंज कर सकते हो। और जैसे आपको कोई यू आर एल लेना है, सपोज ये फ्लिप बॉक्स वाला यू आर एल जो इसके इसका यू आर एल था वेबसाइट का, वो यू आर एल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लिंक पे। तो ये यू आर एल डाल दिया। यहाँ पे बैकएंड का टेक्स्ट है, आप ये बैकएंड का टेक्स्ट भी चेंज कर सकते हो। अगर आप जो फ्लिप करते हो वहाँ पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो अभी सेटिंग मैंने चेंज की थी वो सारी सेटिंग क्या हो गई, सेव हो गई। वापस से आ जाते हैं अपने फ्लिप वाले पेज पे, एक बार रिफ्रेश कर देते हैं और वापस से देखते हैं कि जो चेंजेस किए थे अभी वो अप्लाई हुआ है या नहीं हुआ है। तो अब देखो ये सारे चेंजेस यहाँ पे अप्लाई हो गए, तो ये टाइटल वगैरह चेंज हो गया। तो अब वापस आते हैं, अब क्या करते हैं यहाँ पे एक दो और इमेजेस इसमें क्रिएट कर लेते हैं, फ्लिप बॉक्स और भी क्रिएट कर लेते हैं। आप चाहो तो दूसरा डिज़ाइन भी क्रिएट कर सकते हो, ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है। लाइक मैं दो और बता देता हूँ ताकि आप एक सिंगल रो में यूज़ कर सको। सिंगल रो में यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे दिख रहा है आइटम पर रो, सिंगल आइटम में सिंगल है, ये देखो आप दो तीन, आप एक रो में कितने आइटम रख सकते हो, कितने फ्लिप बॉक्सेस रख सकते हो, ये मतलब है। जैसे सपोज मैं दूसरा फ्लिप बॉक्स बनाता हूँ, मैंने क्रिएट किया, अपलोड करी इमेज को, दो इमेज यहाँ से अगर मैं क्रिएट कर लेता हूँ। जैसे मैंने एक ये इमेज ले ली, चूज कर लिया, बैक एंड टाइटल मैं कुछ भी अभी एज ए टेस्ट में यूज़ कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे मैं क्लिक लिख देता हूँ, तो क्लिक एंड लिंक वगैरह मैं अभी एज it is रहने देता हूँ, कुछ भी नहीं डालता हूँ। हैश डाल देता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने इसे सबमिट कर दिया। तो एक फ्लिप बॉक्स बन गया मेरा। वापस आते हैं और अपने पेज को क्या करेंगे, रिफ्रेश करके चेक करेंगे कि मेरे पेज के ऊपर दूसरा फ्लिप बॉक्स यूज़ हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देखो, ये यहाँ पे क्या आ रहा है, इसके नीचे आ रहा है फ्लिप बॉक्स बन के, ये टाइटल डिस्क्रिप्शन ये सब आ गया। और एक और फ्लिप बॉक्स बनाते हैं, यहाँ से तीन बना लेते हैं, अपलोड कर लेता हूँ मैं तीसरी भी फ्लिप बॉक्स। सपोज मुझे ये यूज़ करना है, मैंने चूज़ इमेज कर लिया, टाइटल भी मैं वापस से टेस्ट रख देता हूँ। ये चीज़ें हो गई, यहाँ पे कलर वगैरह डाल दिया। वापस आ जाते हैं फिर से और सबमिट कर देता हूँ इसे। फिर से पेज पे आते हैं, रिफ्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब आपको दिखेगा कि यहाँ पे तीन इमेज क्रिएट हो गई है फ्लिप बॉक्स में, ये देखो। लेकिन ये क्या आ रहा है, वन बाय वन आ रहा है, लेकिन मुझे क्या चाहिए, ये एक ही रो के अंदर चाहिए। तो वापस आते हो आप इसकी सेटिंग को चेंज करोगे, देखो आइटम पर रो है, सिंगल आइटम है, आप यहाँ से थ्री आइटम करो और सेव कर दो, ठीक है। तो अब जैसे ही आप इसे सेव कर लोगे यहाँ से थ्री आइटम, वन मिनट ये अभी सेव हुआ नहीं था, यहाँ पे आपको एक्चुअली सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने थ्री आइटम कर दिया। वापस आ जाते हैं फ्लिप पेज पे, इसे एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं।
तो अब जैसे ही इसे एक बार रिफ्रेश करेंगे, ये देखो ये तीनों एक सिंगल रो में आ गया यहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से आप फ्लिप बॉक्स अपने WordPress की वेबसाइट पे काफ़ी इजी वे में यूज़ कर सकते हो और ये काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह का बॉक्सेस। तो आप कोई भी स्टाइल यूज कर सकते हो, ये अब आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे ये कलर हो गया तो ये फ्री वाले प्लगइन में तो आप ये कलर चेंज नहीं कर पाओगे, ये प्रो में चेंज होता है। लेकिन मेरी आप पिछली वीडियो में जब जाओगे वहाँ पे इसे कैसे चेंज करना है सब कुछ इंस्पेक्ट वगैरह मैंने रखा है अपने चैनल पे, तो मैं फिर से बता देता हूँ आपको क्या करना है। राइट क्लिक कर लेना है, इंस्पेक्ट एलिमेंट पे चले जाना है और जब आप इंस्पेक्ट पे चले जाते हो तो नीचे आपको एक विंडो अपीयर होके आ जाएगा और यहाँ से अब आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो, इस इमेज पे होवर कर लेते हो तो ये देखो फ्लिप बॉक्स वन आ गया। इसका कलर होगा कुछ, तो आप उस कलर को चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाके सी एस एस वगैरह में जो भी आपको चेंजेस करने हो आप वन बाय वन क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। ये देखो ये आ गया आ, कलर यहाँ पे फ्लिप बॉक्स का। ये सारा कुछ जो भी सी एस एस है वो आप काफ़ी इजी वे में यहाँ से चेंज कर सकते हो। आप राइट साइड में जाओगे आपको सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे सी एस एस के ऊपर। जैसे ये बॉक्स वन है, अब मैं जैसे ये पिंक कलर में था ना, तो देखो ये फ्लिप बॉक्स वन है, ये बैकग्राउंड कलर था। तो अगर आपको मैं ये बैकग्राउंड कलर चेंज करके दिखाऊं तो मैंने ये कॉपी कर लिया और ठीक है, और वापस कहाँ पे आप जाते हो अपनी वेबसाइट के इनसाइड में, अपीयरेंस पे, कस्टमाइज में, कस्टमाइज में जाते हो आप। हर वेबसाइट के अंदर आपको एडिशनल सी एस एस लगाने का फीचर होता है, आप यूज़ कर सकते हो वहाँ से। तो आप ये कस्टमाइज के ऑप्शन पे चले जाओ, यहाँ पे आ गया मैं। अब जो मेरा यहाँ पे कस्टमाइज एक दो मिनट लेता है अगर ज़्यादा आपकी वेबसाइट हैवी हो। एक्चुअली मैं यहाँ पे ट्यूटोरियल के लिए बना रहा हूँ तो मैं काफ़ी सारी चीज़ें यूज़ कर रखा है मैंने यहाँ पे, तो ये थोड़ा टाइम ले रहा है। एडिशनल सी एस एस में चलते हैं और एडिशनल सी एस एस में मेरे में पहले से ही काफ़ी सारी सी एस एस यूज़ हो रखी है। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सी एस एस लिख लेना। तो ठीक है, अब यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज कर लेते हैं, जो इसका कलर था बैकग्राउंड, और इसके कलर को कर देते हैं पिंक था ग्रीन कर लेते हैं तो, और इसे सेव कर देते हैं, पब्लिश कर दिया मैंने। अब वापस आते हैं फ्लिप पेज पे, ये वाला जो पिंक था ये क्या होना चाहिए, अब ग्रीन में आना चाहिए। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं इसे, ये मैं इंस्पेक्ट हटा देता हूँ यहाँ से और वापस आते हैं। ये देखो ये ग्रीन हो गया। तो कुछ इस तरीके से ये देखो ग्रीन हो गई। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, वन बाय वन इंस्पेक्ट करके जो भी आपको कलर वगैरह चेंज करना हो ये सब कुछ चेंज कर लोगे। तो I hope कि अब आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि फ्लिप बॉक्स कैसे यूज़ करना है। मैंने यहाँ पे एक स्टाइल आपको यूज़ करके दिखाया है, आप मल्टीपल स्टाइल यूज़ कर सकते हो। जो ये क्रिएट वाला ऑप्शन था यहाँ पे न्यू ऑप्शन था, जैसे फ्लिप बॉक्स के अंदर ये मैंने एक स्टाइल बनाया था। सपोज आपको आइकन वाला स्टाइल चाहिए तो आप वो यूज़ कर लेना, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। कैसे करना है आपको, ये देखो यहाँ पे फिर से मैं क्रिएट न्यू पे गया मैं, तो मेरा एक टेस्ट फ्लिप पहला हो गया। अब दूसरा क्रिएट करते हैं।
तो वापस से क्रिएट करते हैं, क्रिएट न्यू फ्लिप बॉक्स। आप यहाँ पे फिर से नया स्टाइल ले सकोगे। देखो ये देखो, तो जैसे ये फर्स्ट वाला है, इसमें आइकन वगैरह सब कुछ है। मान लो मुझे ये लेना है, बल्ब वाला मुझे सही लग रहा है, तो मैंने क्रिएट स्टाइल पे क्लिक किया। ये भी थर्ड वन है, मैंने थर्ड वन लिया, इसका मैं नाम दे देता हूँ टेस्ट टू और सेव पे मैंने क्लिक किया। तो उसी तरीके से यहाँ एक और फ्लिप बॉक्स ये क्रिएट हो जाएगी इस स्टाइल में। तो आप वन बाय वन ये सारे स्टाइल यहाँ पे चेक कर लेना, आपको जो भी यूज़ करना हो आप कर लेना। ये सारे सेटिंग्स हैं, लाइक एनिमेशन का ड्यूरेशन कितना है, जिस समय वो फ्लिप होता है वहाँ पे आपको एनिमेशन रखना है नहीं रखना है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे दिख रहा है। काफ़ी सारे चीज़ें जिसमें नहीं होती है वो प्रो प्लगइन में अवेलेबल होती है, बट फ्री में एटलीस्ट इतनी सारी चीज़ें हैं जो आप यूज़ कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। देखो कस्टम सी एस एस का ऑप्शन यहाँ भी है आपका, आप यहाँ भी लिखोगे तो ये क्या होता है, कस्टम सी एस एस आपको प्रो में दिया गया है। प्रो का मतलब जो प्लगइन आप परचेज करोगे, तो मैंने जो आपको सी एस एस का तरीका बताया है आप उसकी हेल्प से यूज़ करोगे। कस्टमाइज में जाके सी एस एस यूज़ करोगे इंस्पेक्ट एलिमेंट का, तो आपको प्रो प्लगइन की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है। वापस आ जाते हैं जनरल पे और सेम तरीके से जैसे ये इमेज है इसके एडिट पे जाएंगे और जैसे अभी मैंने आपको बताया था आप इमेज चेंज करोगे, टेक्स्ट चेंज करोगे, जितनी भी चीज़ें हैं वो सब कुछ आप यहाँ पे कर सकते हो। ये देखो आ गया यहाँ पे। अब जैसे मैं टाइटल में दे देता हूँ टेस्ट, वापस से ये आ गया। फ्रंट इमेज है, जो एक इमेज आपको बल्ब की दिख रही थी, अगर वो इमेज आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। लाइक मैं ये टैबलेट लगा देता हूँ, चूज़ कर ली मैंने इमेज। अभी के लिए मैं आपको एज एग्जाम्पल बस बता रहा हूँ कि आप इस तरीके से कोई भी दूसरा लेआउट भी यूज़ कर सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अपने वेबसाइट पे किस तरह का फ्लिप बॉक्स दिखाना है। तो ये बन गया, ये मेरी आईडी है फ्लिप बॉक्स टू। इस आईडी को जो यहाँ भी आपका पेज है वहाँ पे ले जाके आपको डाल देना है शॉर्ट बॉक्स के अंदर, शॉर्ट सॉरी शॉर्ट कोड के अंदर, और इसे मैं अपडेट कर देता हूँ पेज पे। वापस आ जाते हैं पेज पे और रिफ्रेश कर लेते हैं। तो ये क्या होगा, अब वो भी आ जाएगा यहाँ पे। ये देखो ये आ गया बन के। अब इस तरीके से ये फ्लिप बॉक्स आ रहा है।
I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो मिलते हैं फिर।